नमस्कार नूस पर इंडिया में आपका स्वागत हैं मैं हूँ आपके साथ कुमार स्पी ने हत्या के दो अलग-अलग मामलों का खुलासा किया शार के पुलिस कंट्रोल रूम में बुधवार को स्पी ने हत्या के दो अलग-अलग मामलों का खुलासा किया उन्होंने बताया कि अत्या के मामले में दो आरोपियों को गिरफतार किया गया है स्पी रोहित काशवानी ने बताया कि दिगोडा थानाक्षित्र के पच गईया गाउं निवासी 42 वर्षिय पप्पो अहिरवार में दो अप्रेल को शिकाद दर्ज कराते हुए बताया था कि उसका चचेरा भाई फूल चंद अहिरराओ गाउं में किराने की दुकान चलाता थ 29 मार्ज को दुकान पर गाउं का सर्मन अहिरवार उधारी में किराने का सामान लेने आया जब फूल चंद उधार सामान देने से मना किया तो सर्मन ने लाठी डंडों के साथ उसके साथ मार पीट कर दी गंबेर हालत में फूल चंद को इलाज के लिए जिला अस्पताल में पर्ति कराया गया जहां एक अप्रेल को उप्चार के दोरान उसकी मौत हो गए पुल्चन की मौत के बाद पुलिस ने आरोपी शर्मन के खिलाफ धारा 302 के तद मामला दस्थ किया आज आरोपी को गिरफ्तार कर न्यायलई में पीश किया जा रहा है बेटे ने लाठी डंडो से इता की हत्या एसपी ने बताया कि दूसरा मामला चंदेरा थाना क्षेत्र के गंज महलने का है 22 मार्ज को 35 वर्षे जुन जुन बाई पती सुखलाल आहिरवार ने थाने में शिकायत दर्ज कराते हुए बताया था कि उसके 85 वर्षिय ससुर कल्लो आहिरवार के साथ उसके सब्सक्राओं के तहत मामला दर्ज किया था रिफ्तार करके बुद्वार को निया अलई में पेश किया जहां से दोनों आरोपियों को जेल भीज दिया गया है इसमें अधर प्रुण हो अधर रिफ्तार कि बुद्वार के साथ इसमें प्रुण के साथ किया था उसके पाती है के विवेशन हो रिफ्तिकों सुसर्दी दान है इस बढना है और इसमें खाना संदोर के पुरिटिम सरगी दोत राइब जाए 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 है